हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो गाय हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम आपको बताने वाले हैं कि Virus कैसे बनाया जाता है। आप लोगों ने Virus के बारे में सुना ही होगा कि Virus हो जाता है या Virus हमारे लैपटॉप में, कंप्यूटर में, डेस्कटॉप में आ चुका है, इसी वजह से हमारा सिस्टम हैंग कर रहा है। वो बनता कैसे है, उसमें क्या होता है, ये हम आपको आज बताने वाले हैं। ओके गाइस, तो let's start करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो ये देखिए, हम आपको डेस्कटॉप पे एक Virus बनाना सिखाते हैं। ओके, तो Virus बनाने के लिए हम कुछ भी खोल लेते हैं जिसमें हम राइट कर सकें कुछ भी, जैसे वर्ड पैड, नोट पैड, कुछ भी खोल सकते हैं। हम नोट पैड खोलते हैं, मेरे पास नोट पैड प्लस प्लस है। ओके, तो इसमें हमको डायरेक्ट डालना है स्टार्ट। चलिए हम नोट पैड ही डाल देते हैं, स्टार्ट नोट पैड। ओके, ये हमने इतना डाल दिया। ओके, इसके बाद हम कर देते हैं एंटर। ठीक, इसके बाद दोबारा डाल देते हैं start notepad. Okay, start notepad. Okay, अब हम इसी को डायरेक्ट कॉपी करेंगे। ओके, कॉपी करके फिर से पेस्ट करते जाएंगे। ठीक है, इसको हम डायरेक्ट कॉपी करके डायरेक्ट डायरेक्ट पेस्ट कर देते हैं। ठीक, अब इसको फिर से पूरा कॉपी कर लेते हैं। ओके, और फिर से यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। ठीक है, बार एंटर ये। ठीक, हमने 42 टाइम्स स्टार्ट नोटपैड लिख दिया है। ठीक है, Virus का काम ये होता है, Virus आपके सिस्टम को ऐसे हैंग करता है कि Virus जब आपके सिस्टम में आ जाता है तब वो अपने आप को रिप्लिकेट करना स्टार्ट कर देता है। रिप्लिकेट का मतलब होता है अपने आप को कई बार, मतलब अगर वो एक Virus है तो कई बार अपने आप को ओपन करेगा। जैसे आपकी कोई भी चीज़ कई बार ओपन करता रहेगा। ठीक, जैसे कि हमने इसमें लिखा है, तो जब हम इस Virus को टोटल पूरा बना देंगे तब हम आपको खोल के दिखाएंगे, तब इसमें नोटपैड एक बार नहीं 42 टाइम्स खुलेगा। जितनी बार आप उसमें लिखोगे उतना टाइम मतलब नोटपैड ओपन होगा। ठीक है, और जब 42 टाइम तो ये है कि अगर आपका सिस्टम अच्छा है या उसमें रैम अच्छी है तो, तो सही चलेगा। ठीक है, अगर हम इसको बार बार पूरा कॉपी कर दें, मान लो हम इसको 4000 टाइम कर दें, तो सिस्टम हैंग होने लगता है। ठीक है, जब तक उसकी प्रोसेसर मतलब डेस्कटॉप या लैपटॉप की प्रोसेसर मतलब क्षमता उसकी इतनी है खोलने तक की, तब तक तो ठीक है, तब तक तो वो मान लो आपका Virus है उस पर ज़्यादा लोड नहीं कर पाएगा। ठीक है, लेकिन अगर उस वो ज़्यादा टाइम रिप्लिकेट हो चुका है, ठीक है, उसके बाद अगर वो खुलेगा, ठीक, तो वो डायरेक्ट डायरेक्ट आपके सिस्टम पे असर करेगा। ठीक, वो आपके सिस्टम को हैंग करने लगेगा। ठीक, आपका सिस्टम चिपक जाएगा या मान लो खुलेगा ही नहीं। ठीक, ऐसा भी हो सकता है। चलो हम आपको ये Virus बना के दिखाते हैं। अब इसको हम सेव कर देते हैं।
ठीक है। जब हमको ये सेव करना होता है तब हम लोग इसके, हम इसका नेम डाल देते हैं Virus. हम सेव करने के बाद इसमें लगाते हैं पॉइंट बैट, BAT, ठीक है। ये हमेशा बिल्कुल ध्यान रखना, आप जब भी कोई Virus बनाओगे तो उसमें आपको पॉइंट BAT बैट लगाना है, ठीक है। अगर आप ऐसा कोई Virus बना रहे हो, Virus कई प्रकार के होते हैं, अगर आप बड़ा Virus बनाओगे तो उसमें अलग लगता है, ये एक्सटेंशन आपको लगाना है, ठीक है। उसके बाद आपको सेव कर देना है, ठीक। ये शायद इस नाम से सेव है, ओके, तो यहाँ से हटा देते हैं। यहाँ हम Virus की जगह और कुछ डाल देते हैं, आप जो नाम डालना चाहो डाल सकते हो। हम इसमें डाल देते हैं Virus 2, ओके। ये क्या है, virus 2 does not extend permission, save the location. ये लोकेशन सही नहीं है, चलो हम इसको डेस्कटॉप पे सेव करते हैं, ओके सॉरी। ये देखिए ये हमारा सेव हो चुका है, ठीक। यहाँ से हम डायरेक्ट कट कर देते हैं, ये करेंगे हम रिफ्रेश, ओके। ये देखिए, ये देखिए, ये आपको दिख रहा है Virus 2 बैट नाम का ये फोल्डर हमारा बन के आ चुका है, ठीक है। अब जब हम इसको खोल के दिखाते हैं आपको, जब हम इसको खोलेंगे तो एक बार नहीं 42 टाइम्स नोटपैड ओपन होगा, देखना। देखिए, ये देखिए, ये देखो, ये देखो, देखो, देखो कितनी बार, लगभग 42 टाइम्स नोटपैड ओपन होगा, ओके। अगर आप इसमें ज़्यादा क्वांटिटी में लिख दोगे कि स्टार्ट नोटपैड या फिर आप जो कुछ भी कर उसमें लिखोगे, अगर वो उतनी टाइम ज़्यादा बार रिप्लिकेट होगा तो आपका सिस्टम हैंग भी कर सकता है। इसीलिए जब भी Virus बनाएं तो अपने सिस्टम को देख के बनाएं। अगर आपका सिस्टम ज़्यादा पावर का है, उसमें प्रोसेसर अच्छा है, रैम अच्छी है, तो ही ज़्यादा टाइम रिपीट करें, वरना थोड़ा ही टाइम रिपीट करके आप Virus बनाना सीख सकते हैं, ओके। ज़्यादा टाइम रिपीट नहीं करें, नहीं तो आपका सिस्टम हैंग भी हो सकता है और शायद ना भी खुले फिर, ओके। अब देखिए इसको काटने के लिए देखना, हम एक बार काटेंगे, एक दो काटते चले जाएंगे, उसको बहुत टाइम लगेगा बंद करने में। ये देखिए इतने सारे खुल चुके हैं नोटपैड, ओके। अब इसको हम यहाँ से हटाते हैं, ओके। ये देखिए हट रहे हैं, ये देखो, ठीक है, ये हम हटा चुके हैं। इस Virus को आप जब भी खोलोगे तो आज हमने आपको Virus बनाना सिखा दिया है, ओके। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, ओके। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, अगले intrestingfacts के साथ आपको कुछ और नया बनाना सिखाएंगे हम। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।